नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं भाई आप सभी? तो आपके सामने एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को देना है। जैसे कि हमने EMRS के सॉल्यूशन को स्टार्ट यानी कि सॉल्व करना स्टार्ट किया है, निम्नलिखित में से किस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स सबसे अधिक है? ये 89 नंबर क्वेश्चन है, यानी कि लगभग 90 नंबर तक क्वेश्चन हम पहुंच चुके हैं। 89 नंबर क्वेश्चन कि which of the following is the highest glycemic index? Banana, मक्का यानी कि कॉर्न, और एप्पल और स्वीट पोटैटो यानी कि शकरकंद। <coughs> बताइए हाईएस्ट ग्लाइसेमिक इंडेक्स। आप सभी के लिए बता दूं, 6 बजे हमारी पेड क्लास है और हम गेम्स एंड स्पोर्ट्स कर रहे हैं कवर। कल हमने रेसलिंग को कवर किया था और आज हम जूडो करने वाले हैं। डेली हम एक गेम को कर रहे हैं और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखने की कोशिश करेंगे। <coughs> चलिए, तो जिसने भी राइट आंसर देखो, हाईएस्ट ग्लाइसेमिक इंडेक्स पूछा इसमें, हाईएस्ट ग्लाइसेमिक इंडेक्स किसमें है? तो बनाना का हाईएस्ट ग्लाइसेमिक इंडेक्स था इन सब में। अब ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता क्या है? तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स, ग्लाइसेमिक इंडेक्स की अगर हम बात करें, जिसे हम आ, भाई ये संतोष बराड़ कौन है? हाय लिख के इतने दिल, हाय लिखने के टाइम चले गए लाडले, <laughs> अब तो पढ़ने का टाइम है। तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स क्या होता है? देखो, जितने भी भोजन हैं हमारी पृथ्वी पे जो अवेलेबल हैं, जो हम खाते पीते हैं, कोई भी चीज़ है जो खाने वाली चीज़ है या पीने वाली चीज़ है, उसमें शुगर लेवल की बढ़ोतरी के आधार पे जीरो से लेके हंड्रेड तक, एक हो सकता है ग्लाइसेमिक इंडेक्स जीरो, जैसे कि कोई बिल्कुल ही रद्दड़ सामान खाया आपने, कुछ ये खा लिया, मान लो <clears throat> ये गत्ता खा लिया है, ये गत्ता आप खा गए, उस खाने के बाद में आपके बॉडी में शुगर लेवल <laughs> स्पाइक होगा कि नहीं होगा? जीरो होगा ही नहीं। और कहीं आपने चीनी खा लिया, ग्लूकोज पी लिया, तो आपका शुगर लेवल कितना स्पाइक होगा, जीरो नहीं हंड्रेड हो जाएगा डायरेक्ट। तो प्योर ग्लूकोज, प्योर ग्लूकोज जो होता है, जो हम ग्लूकोज, प्योर ग्लूकोज जो होता है उसकी वैल्यू होती है सौ, ठीक है। और उसके अलावा आपके बहुत सारे फूड्स हैं, किसी की वैल्यू होती है दस दोस्तों, किसी की बीस, किसी की तीस, किसी की चालीस, किसी की पचास, ऐसे हर फूड की अलग अलग वैल्यू है। समझ में आ गए? <clears throat> तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है एक ऐसा इंडेक्स जिसमें नंबर जीरो से हंड्रेड तक दिया होता है कि आप खाने के बाद में आपके जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है दो घंटे के बाद में कंज्यूम करने के बाद में वो कितने बढ़ रहे हैं, उसे ग्लाइसेमिक इंडेक्स कहा जाता है। अब नॉर्मल ग्लाइसेमिक इंडेक्स की अगर हम बात करें तो नॉर्मल आपका शुगर लेवल कितना रहता है, तो फास्टिंग ब्लड शुगर की अगर हम बात करें तो अगर आपका फास्टिंग ब्लड शुगर आ रहा है सत्तर से सौ, ठीक है, ये आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स नहीं है, ये आपका ग्लूकोज लेवल है। सत्तर से सौ आ रहा है फास्टिंग के दौरान, जैसे कि रात में आप सो के बढ़िया सुबह उठे और आपका ब्लड लिया गया और उसमें आपका देखा गया कि कितना आ रहा है भैया ब्लड ग्लूकोज फास्टिंग कितना आ रहा है, तो उससे आपको पता लगा कि भैया कितना आ रहा है, सत्तर से सौ के बीच में नॉर्मल। सौ से ऊपर गए, एक सौ पच्चीस तक गए, अगर सौ से एक सौ पच्चीस के बीच में अगर पहुंचे तो हम कह सकते हैं कि आपका क्या है भैया, डायबिटीज के चांसेस हैं। एक सौ पच्चीस से ऊपर होते ही हम कह सकते हैं कि डायबिटीज है भैया आपको। <clears throat> ठीक है, तो ये तो हो गए डायबिटीज जिसे शुगर कहते हैं, मधुमेह जिसे कहते हैं वो। अब अगर हम बात करें two hour post prandial blood sugar, तो उसमें अगर हम बात करें तो एक सौ चालीस के करीब for the younger, for the younger than fifty years, यानी कि पचास से कम वाले एक सौ चालीस, <clears throat> अगर पचास से साठ के बीच में है तो डेढ़ सौ, और साठ साल से ऊपर है तो एक सौ साठ शुगर जा सकती है उनकी, यानी कि दो घंटे के बाद में अगर देखा जाए खाने के बाद। और रैंडम ब्लड शुगर अगर लिया जाए तो मील्स, बिफोर मील्स और आफ्टर, आफ्टर वॉकिंग अप अस्सी से एक सौ बीस रैंडम शुगर मानी जाती है, और बिफोर बेड, बेड पे जाने से पहले आपका सौ से एक सौ चालीस। तो ये आपके क्या है, ये देखो बिफोर बेड है, जाहिर सी बात है बिफोर बेड यानी कि आप खा पी के कुछ ना कुछ पूरे दिन गए होंगे, तो बिफोर बेड आपकी एक सौ बढ़ जाती है ना शुगर लेवल। आपने पूरे दिन कुछ नहीं खाया था, पूरी रात कुछ नहीं खाया था, सुबह उठते ही आपने चेक किया तो आपका कम मिलेगा, लेकिन पूरे दिन कुछ खाया तो आपका बढ़ा मिलेगा। ठीक है, तो ये बढ़ा हुआ है लेकिन फिर भी ये नॉर्मल है।
अगर आपका फास्टिंग के दौरान बढ़ा मिले तो वो नॉर्मल बात नहीं है, ठीक है। तो ये तो रही आपके फास्टिंग और नॉन फास्टिंग टू आवर की रैंडम ब्लड ग्लूकोज लेवल की टेस्टिंग की। अब बात कर लेते हैं कि हाइपरग्लाइसीमिया क्या होता है। जब भी बात आती है हाइपर, तो हाइपर का मतलब है ज़्यादा, हाइपर का मतलब है ज़्यादा, ग्लाइसीमिया मतलब कि ग्लूकोज कह लो, हाइपर ग्लूकोज यानी कि बॉडी में ब्लड के अंदर ज़्यादा ग्लूकोज मिल रहा है, उसी को तो शुगर बोलते हैं। एक ऐसी कंडीशन, <clears throat> जनरली अगर हम ब्लड शुगर की बात करें <clears throat> तो अगर 11.1 मिलीमोल पर लीटर के हिसाब से अगर 200 ml 200 mg डेसीलीटर के हिसाब से अगर देखें तो आपका जो हायर लेवल माना जाता है। लेकिन अगर <clears throat> आपका 13.9 से लेके 16.7 तक मिले तो ये माना जाएगा आपका कि हायर वैल्यूज़ और ज़्यादा हायर वैल्यूज़ हैं, और इससे आप यूँ कह सकते हैं कि आप डायबिटीज़ के लाइन में पहुंच रहे हैं। हाइपोग्लाइसीमिया क्या होता है भैया फिर? अब हाइपोग्लाइसीमिया क्या होता है? हाइपो मतलब कि कम और ग्लाइसीमिया मतलब ग्लूकोज, यानी कि जरूरत से कम, ठीक है, जरूरत से कम। <clears throat> तो ये तो हो गया आपका बिल्कुल भयंकर वाला, जैसे कि अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग जो बात बताई है, subject with consistent fasting blood glucose range, अगर फास्टिंग में आपका 5.6 से 7 तक पहुंच रहा है, ठीक है, मिलीमोल पर लीटर, ठीक है, और या 100 से लेके फास्टिंग में 100 से 126 के बीच में पहुंच रहा है एमजी डेसीलीटर, तो अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन गाइडलाइन के according it is consider slightly hyperglycaemia and above 7 mole is generally held at diabetes. जैसी बात मैंने पीछे बताई कि अगर यहां पर है तो रिस्क है डायबिटीज का, लेकिन अगर 126 से ऊपर चले जाए तो आपकी जो अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन है उसने भी बता रखा है कि आपका क्या हो जाएगा भैया, शुगर हो जाएगी, डायबिटीज हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो रही हाइपरग्लाइसीमिया की बात। अब आती है हाइपोग्लाइसीमिया की बात। हाइपोग्लाइसीमिया की अगर हम बात करें तो less than three, less than three अगर हम बात करें, जैसे यहां पर सेवन से ऊपर थी, <clears throat> सेवन से ऊपर थी यहाँ पर, यहाँ पर लेस देन थ्री अगर कम देखने को मिले तो हाइपोग्लाइसीमिया हम उसे कह सकते हैं, ठीक है, थ्री से नीचे। अब ग्लाइसेमिक इंडेक्स कुछ इस प्रकार से है जो कि मैंने नहीं बनाया है, आपने नहीं बनाया, ना कोई बनाने वाला है इसे। इसे बनाया है सर्च करके लेबोरेटरी में कि किस चीज के खाने से कितना ग्लूकोज स्पाइक होता है। अब उन लोगों को आप जो जिनको हाई ब्लड शुगर रहता है, हाई ब्लड शुगर हो जाता है या डायबिटीज है, उन लोगों को इसको देख के आप डाइट भी सजेस्ट कर सकते हैं। आप डॉक्टर मत बनो, डॉक्टरों को ये चीज़ करने दीजिए, ठीक है। लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत सिम्टम है तो अपनी डाइट में चेंज लेके खुद ही आप ठीक कर सकते हैं। ऐसा कोई मैं सलाह नहीं दे रहा हूँ, I am not a doctor but मैं यहाँ पर आपको एजुकेट करने आया हूँ कि किस तरीके से आप चीज़ों को पता लगा सकते हैं। जैसे आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी, एग्जाम्पल के तौर पे आपको मैं कुछ बेहतरीन सी चीज़ दिखाता हूँ। जैसे कि पालक है, पालक अगर खाएंगे तो उसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स पंद्रह है, यानी कि कितना, सौ में से पंद्रह। <clears throat> वहीं पे अगर आप वाटरमेलन खाएंगे, तरबूज खाएंगे तो उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना है, सेवेंटी टू, बहत्तर। आपको एक चीज बता दूं जो कि वेरी शॉकिंग, बहुत ज्यादा शॉकिंग होगी आप सभी के लिए। आ, अब इसमें वो है कि नहीं है। जैसे कि आप कहते हैं ना चावल, चावल कोई इंसान खाता है, चावल कहते हैं ना शुगर के पेशेंट को चावल नहीं खाने चाहिए, ठीक है, चावल नहीं खाने चाहिए, या फिर चावल खा लो और रोटी खाओ, है भाई, रोटी खा लो चावल खा लो। देखो यहां पर कितना आपका मिसकंसेप्शन दूर करता हूं। रोटी चावल खा लो, आम तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, है कि नहीं? रोटी चावल खा लो, आम तो बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। आप ये देखो आम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना है, छप्पन। आम का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना है, छप्पन, फिफ्टी सिक्स। रोटी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना है, सेवेंटी वन। और चावल का दैट इज सिक्सटी फोर। अब आप खुद इमेजिन कर लो कि शुगर के पेशेंट के लिए क्या बेटर है, रोटी चावल या आम? आम will be better, mango will be better, ठीक है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ग्लाइसेमिक इंडेक्स कह रहा है और बड़े बड़े डॉक्टर कहते हैं, ठीक है।
तो कुछ चीज़ों में आप देसी तरीका मत आओ जी, देसी है जी हमने बेरा है भाई, मीठा है वो तो, ये मीठा है तो मीठा है तो जल्दी शुगर बढ़ावेगा। मीठे का मतलब शुगर बढ़ाने से नहीं है यहाँ पर, जरूरी नहीं है कोई चीज़ जितनी ज़्यादा मीठी होगी उतना ज़्यादा आपकी शुगर बढ़ाएगी। जैसे कि मूसली है, मूसली तो मीठी नहीं रहती उतनी, लेकिन वो 80, जबकि अगर आप देखोगे आम कितना मीठा रहता है लेकिन वो 56। <clears throat> उसी तरीके से आपको सेब भी देखने को मिलेगा, सेब भी मीठा रहता है ना, खूब मीठे मीठे सेब खाए होंगे, जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 38 ही है, ठीक है। <clears throat> उसी के साथ साथ में और भी बहुत सारी चीजें, जैसे कि बनाना है, बनाना 54 है ग्लाइसेमिक इंडेक्स इसका, और डिपेंड करता है उसकी क्वालिटी कैसी है। ऐसे ही आपके हर प्रकार की, जैसे कि आपके जितनी भी वेजिटेबल्स हैं उन सबके ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम मिलेंगे, सिवाय आपके चिक पीस यानी कि आपके चने के, और कुक्ड कैरेट यानी कि आपकी गाजर, पकी हुई गाजर, गाजर और इनको छोड़ देंगे तो सारी सब्जियों में आपके पंद्रह पंद्रह के बराबर, सब में पंद्रह ही रहता है, चाहे ब्रोकोली हो, चाहे सैलरी हो, चाहे आपका कुकुम्बर हो, सब में पंद्रह ही ग्लाइसेमिक इंडेक्स रहता है। जबकि ग्रेन्स जो आपके खाने वाली चीज़ें हैं उन सब में अगर हम रोटी चावल और इन सब में देखें तो आपके सभी में रोटी चावल, स्वीट पोटैटो, इन सब में लगभग लगभग साठ से अस्सी के बीच में ही देखने को मिलेगा। जबकि हम वाइट ब्रेड की बात करें जो हमें बाजार में मिलती है उसमें सौ रहता है, हंड्रेड है ग्लाइसेमिक इंडेक्स उसका, समझ में आ रही है, हंड्रेड है। ओट्स वगैरह इसमें लगभग अस्सी नब्बे के आसपास है। उसके अलावा जो प्रोटीन वाली चीज़ें हैं जैसे कि पीनट्स हैं उसमें आपका इक्कीस है। उसके अलावा आपके बीन्स हैं, ड्राइड बीन्स हैं फोर्टी, लेंटिल्स दालें हैं इसमें लगभग लगभग चालीस, तो लगभग दालों में आपको चालीस के आसपास देखने को मिलेंगी, और एक आधी दाल है जो ऊपर नीचे हो जाती है तो वो थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है उनके अंदर। और डेयरी प्रोडक्ट्स में भी एक आइसक्रीम को छोड़ दें, जो कि सीधी सीधी आइसक्रीम तो पता ही है मीठी भी है साथ ही साथ में क्रीम भी है, उसको छोड़ दें तो बाकी सब में तीस या तीस से नीचे ही देखने को मिलेगा। तो तो आप ये देख सकते हैं कि शुगर पेशेंट के लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक वाइट ब्रेड है, ठीक है, वाइट ब्रेड, रोटी, चावल और फल सब्जियां जो है वो ज़्यादा हेल्पफुल है शुगर पेशेंट के लिए, तो फल और सब्जियों का सेवन ज़्यादा किया जाए। क्लियर है, समझ में आ गया? चलें आगे, चलो तो अब हम आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन, आगे का क्वेश्चन आपके लिए। देखो नॉलेज एक ऐसी चीज है जिससे आप हर प्रकार के दरवाजे खोल सकते हैं। अगर आपके पास में नॉलेज नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, चाहे कितनी बड़ी डिग्री लेके बैठे हो आप। आपने देखी भी होगी ये चीज़, अभी कौन सा आईआईटी आया था, आ, शायद आईआईटी मुंबई था क्या, <clears throat> जहाँ पे आईआईटीएन 40% आईआईटीज को, आईआईटीएन को क्या मिला, प्लेसमेंट ही नहीं हुआ उनका। आईआईटी जबकि जिसमें एडमिशन लेने के लिए लोग इतनी जानें गंवाते हैं, अपनी जानें गंवा देते हैं, यानी कि एंट्रेंस में सेलेक्ट नहीं होता तो बेचारे फांसी लगा लेते, कोई क्या करते हैं। एजुकेशन है यार, वो सीखने के लिए है, अपने आप को बढ़ाने के लिए, जान देने के लिए थोड़ी एजुकेशन है। उसके बाद में <clears throat> selection होते हैं तो लाखों रुपए फीस जाती है अलग अलग, लेकिन फिर भी नहीं हुए प्लेसमेंट। तो <clears throat> क्या इसका मतलब है युवा अनपढ़ है? तो सरकार को भी ध्यान देना चाहिए भाई, कुछ चीज़ें सरकार के ऊपर भी दोष देने चाहिए कि रोजगार है नहीं उस हिसाब के जिस हिसाब के हुआ करते थे। <clears throat> Next, which of the following is not correct about the tuberculosis? Tuberculosis के बारे में कौन सी बात सत्य नहीं है इनमें से? तो देखो tuberculosis also known as consumption, इसे कंजप्शन भी बोला जाता है क्योंकि ये एक तरीके से आदमी को सुखा के पटक देती है, बिल्कुल सुखा देती है। हर चीज जो है वो जो भी तुम खाओगे वो डाइजेस्ट नहीं होगा उतने हिसाब से, और भूख भी नहीं लगेगी, और इंसान सूखता रहता है, वजन घट जाता है। इसलिए जो टीबी के पेशेंट्स हैं उनको, उनके अंदर एनर्जी ही नहीं देखने को मिलेगी, वो थोड़ा सा चलेंगे सांस फूल जाएगी। तो टीबी के पेशेंट्स को आप हमेशा याद रखना क्या क्या चीज़ें दे सकते हैं। हाई ग्लूकोज वाले फूड्स, हाई कैलोरी डाइट उनको दो, ड्राई फ्रूट दो, हर दो घंटे में ड्राई फ्रूट दो थोड़े थोड़े, केले खिलाओ उन्हें, मैंगो खिलाओ, <clears throat> चीकू खिलाओ, पपीता खिलाओ, और उसी के साथ साथ में दूध में बढ़िया खजूर डाल के, और हर घंटे में जो पानी देते हो तो नॉर्मल पानी मत दो, नारियल पानी दो या ग्लूकोज का पानी दो, नींबू पानी दो, और या फिर आप कुछ भी नहीं दे सकते तो गुड़ में डाल के, गुड़ में पानी डाल के उसे गुड़ को घोल लो और उसके बाद में वो दो, कैलोरीज ज़्यादा इंटेक करवाओ उनकी, ठीक है। तो ये कुछ हेल्प कर सकते हैं आप, जिनको भी टीबी है उनको ऐसे करके आप हेल्प कर सकते हैं। <clears throat> अब <clears throat> मैं नहीं चाहता कि आपके आसपास किसी को हो, बट अगर फ्यूचर में कभी किसी को हो जाए तो आप उनकी हेल्प कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो कंजप्शन बोलते हैं। दूसरी चीज, it cause by the mycobacterium tuberculosis, ये बात भी सत्य है, दोनों बातें सत्य हैं। And it is cause by the mycobacterium bovis.
तो ब्रोविस बोलते हैं वैसे उसको, ब्रोविस। तो ये भी बात सत्य है, जानवरों में होती है। And next is it is heredity, hereditary नहीं है ये, अगर आपको है तो आपके बच्चों को नहीं होगी, आपको है तो आपके बच्चों को नहीं होगी। तो ये बात सत्य नहीं है, ये बात गलत है, ऑप्शन नंबर फोर गलत है। तो टीबी ट्यूबरकुलोसिस एक सीरियस डिसऑर्डर है, मेनली किसको अफेक्ट करता है? लंग्स को। वैसे आपकी पूरी बॉडी में कहीं पे भी टीबी हो सकती है, आपके स्केलेटल सिस्टम में, स्केलेटल सिस्टम टीबी, उसके अलावा आपके यूरिनरी टीबी हो सकती है, उसके अलावा आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में टीबी, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल टीबी हो सकती है, blood TB, lymphatic TB, TB अलग अलग प्रकार से हर जगह हो सकती है, ठीक है। उसी के साथ साथ में द टीबी जर्म्स, इसमें आपके बैक्टीरियाज जो ट्यूबरकुलोसिस को क्रिएट करते हैं बैक्टीरिया, उसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। सिम्टम्स की बात करें तो इसमें क्या होगा, देखो बुखार रहता है, थकान रहती है, कफ खांसी आती है। उसी के साथ साथ में अगर हम बात करें प्रिवेंशंस की, तो कहीं पे भी जाना नहीं चाहिए उस व्यक्ति को जिसको भी टीबी हो रही हो, तो उसको आइसोलेट करके रखा जाए लंबे समय तक, वेंटिलेटेड रूम में रहना चाहिए उसको, मास्क हमेशा पहन के रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, an unsatisfied need create a state of interval tensions and arousal called drive. This drive theory was proposed by. Drive theory किसने दी अल्टीमेट? रिसर्च की क्लास कब से होगी? आर्यन कौन सा बैच लिया है तुमने? <clears throat> हाँ भाई बताओ। तो जिसने भी राइट आंसर दिया है option number B, clerk हल। देखो याद करने का तरीका है, देखो ड्राइव, ड्राइव मतलब चलाना, जैसे कार चलाते हैं तो अब ड्राइव करके जा रहे हैं ना, तो हल को भी चलाते हैं ना, किसान हल को चलाता है, है ना, तो किसान हल को चलाता है यानी कि क्लर्क हल ड्राइव, तो ड्राइव मतलब हल को ड्राइव करना। <clears throat> तो आर्यन टीजीटी में आपकी रिसर्च नहीं करवाई जाएगी, टेस्ट एंड मेजरमेंट हो चुकी है आपकी, ठीक है, ये बात समझ में आ गई।
क्लियर। अब यहां पर देखो सरप्लस एनर्जी थ्योरी जो कि वी सिल्लर और हर्बर्ट स्पेंसर ने दी थी। अब ये सरप्लस एनर्जी थ्योरी क्या है पता है आपने? वो देखा है जब छोटा बछड़ा, गाय का बछड़ा पैदा होता है या बिल्ली का बच्चा होता है या कुत्ते का बच्चा होता है पैदा, पिल्ला होता है, या फिर आपने बकरी का बच्चा मेमना देखा होगा, वो देखा होगा। कोई भी जो छोटे बच्चे हैं थोड़े दिन के वो होते ही वो ऐसे उछलते कूदते लग जाते हैं, ऐसे ऐसे भागेंगे, इधर उधर भागेंगे, उछलेंगे कूदेंगे, कभी खाट पे चढ़ेंगे, कभी इधर उछलेंगे। उनके अंदर ऐसी एनर्जी रहती है जिसको वो यूज नहीं करते हैं। जनरली उन्हें कहीं तो यूज करनी है ना, उन्हें दिमाग लगाना है। छोटे बच्चे हैं, कहीं कहीं भी वो कहीं भी वो कुछ भी कर देते हैं, साफ सफाई करने के लिए लोग हैं। <clears throat> तो जानवरों में और छोटे बच्चों में एनर्जी एक्स्ट्रा होती है जिसे वो उछल कूद के इधर उधर यूज करते हैं, इसीलिए कहा गया एनर्जी सरप्लस थ्योरी, यानी कि छोटे बच्चों में एनर्जी सरप्लस होती है, ज़्यादा होती है, ठीक है। उसी को यूज़ करवाने के लिए आप आज के टाइम में देखते हैं छोटे बच्चों को भी ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है। तो थ्योरी ऑफ एंटिसिपेशन किसने दी थी? कार्ल ग्रॉस ने। रिकैप्चुलाइजेशन थ्योरी जी स्टैनली हॉल ने दी थी, और उसके बाद में theory of recreation Lord Camps ने दी थी। ये आपकी कुछ थ्योरी है, ये कुछ थ्योरी है जो आप देख सकते हैं सामने। <laughs> नेक्स्ट, इनसाइट प्रैक्टिस थ्योरी मैकडगल ने दी थी। इनसाइट थ्योरी भी बोलते हैं इसे। इनसाइट थ्योरी किसने दी थी? मैकडगल ने दी थी। कैथरेसिस थ्योरी एरिस्टोटल अरस्तु ने दी थी। कैथरेसिस थ्योरी अरस्तु ने दी थी। साइको एनालिसिस थ्योरी सिगमंड फ्रूड ने, से साइको से सिगमंड फ्रूड, ये आप पूछा जाता है। साइको एनालिटिक थ्योरी जैसे कि इड, ईगो और सुपर ईगो, ठीक है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी किसने दी थी? थॉमस हबस ने दी थी। Play is life theory John Dewey ने दी थी। <clears throat> Play is life theory. <clears throat> Clear है, बात समझ में आ रही दोस्तों? तो ये लिखते रहो भाई, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, इसीलिए लिखवाए जा रहे हैं आपको। ये सारे के सारे क्वेश्चंस नोट डाउन कर लिया करो, थोड़ी सी वीडियो को पीछे करके देख लिया करो अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन। एंड अगला क्वेश्चन है that is which of the following enzyme is not secreted by pancreas. इनमें से कौन सा एंजाइम है जो कि सीक्रेट नहीं किया जाता है पेनक्रियास से? फिर हम कल की क्लास में एक एक एंजाइम जिसका नाम भी आपने नहीं सुना होगा, हाँ सही सुना आपने, जिसका नाम भी आपने नहीं सुना होगा वो भी मैं बताऊंगा। और उसके बाद में फैट का पाचन मुंह भी स्टार्ट कर देता है, ये भी बात बताऊंगा। सलेवरी लाइपेस क्या होता है, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे हम कल की क्लास में। तो अब जितने भी लोग हमारी क्लासेस को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करके वो चीज़ दर्शाएं और कमेंट करके ये बताएं कि भैया कितना अच्छा लगा आपको और क्या हम नया ऐड करें। बाकी जो लोग हमारे पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो adda247 पे अभी इस समय पे आपको डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, तो आपको अड्डा पे जाना है, टीचिंग पे जाना है, टीचिंग का महापैक परचेज कर लेना है। डबल वैलिडिटी आ रखी है अभी इस समय पे। बाय नाउ पे क्लिक करके यहाँ पर कोड लगा लेना Y590, code गलत मत लगाना, Y590 apply कर देना। 4500 समथिंग का दिखा रहा है, लगभग 4200 या 4300 में आपको 2 साल के लिए मिल जाएगा। और महापैक उसी के साथ साथ में अगर आपको ये नहीं लेना है तो आप एक काम कर सकते हैं, सीधा सीधा टाइप कर सकते हैं यूजी इधर से, यहाँ पर टाइप कर सकते हैं यूट्यूब पे how to purchase Mahapack और नीचे लिख देना बाय मोनू मधुकर। आपको एक वीडियो मिल जाएगी 2 मिनट की, उससे आप आराम से खुद परचेज कर सकते हैं बैच को। क्लियर है? बाकी हम मिलेंगे। जो पेड क्लास वाले हैं उनको TRE 4.0 में क्लास दिख रही होगी, ये महापैक वाले हैं जिनको, और अलग बैचेस में दिख रही होगी। एस्टेट में बैचेस में क्लास आज नहीं दिखी होगी, कल नहीं दिखी होगी, लेकिन आज शायद दिख जाए, नहीं तो कल दिख जाएगी। बाकी सभी बैचेस में दिख रही होगी, ठीक है। पेड क्लास के आ, लिंक को मैं अभी ग्रुप में भेज दूंगा, जिन्होंने महापैक ले रखा है उनको सभी क्लासेस दिखेंगी, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। physical education जिंदाबाद। 6 बजे क्लास चलेगी। आज हम गेम्स एंड स्पोर्ट्स में जूडो पढ़ने वाले, जो कि बहुत ही शानदार। कल आपको रेसलिंग पढ़ाया था, मज़ा आ गया होगा। जय हिंद, जय भारत, physical education जिंदाबाद। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ज्वाइन कर लेना सभी, ठीक है। अपने दोस्तों को बता देना पेड बैचेस के बारे।